दोस्तों, स्वागत है आप सबका एक बार फिर से Diploma Holders पर। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं डिप्लोमा और बी बी टेक वालों के लिए वैकेंसी आई हुई है। यहाँ पर आपकी अलग अलग पोस्टों पर वैकेंसी है। यहाँ civil, electrical, mechanical, instrumentation engineer eligible रहेंगे। फ्रेशर्स एलिजिबल हैं, आपकी डायरेक्ट भर्ती रहेगी, कोई भी एग्ज़ाम नहीं होगा और ना तो यहाँ पर कोई आपकी एग्जामिनेशन फ़ीस लगेगी। और क्या बताया गया है इनके ऑफिशियल नोटिस में, उसमें आगे जाने से पहले आप वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें ताकि रेगुलर फॉर्म में आपको जॉब्स अपडेट मिलते रहें। इसके साथ ही आप टेलीग्राम चैनल और व्हाट्सएप ग्रुप को भी ज्वाइन कर लीजिए, लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। हम हैं इनके ऑफिशियल नोटिस पर। नोटिस आपका फोक्स ग्रुप की तरफ से निकाला गया है। यहाँ पर आपकी बम्पर भर्ती रहने वाली है। तो जिन भी दोस्तों ने हमारे बी बी टेक या फिर डिप्लोमा किया है इन ब्रांचों में, आप लोग यहाँ पर एलिजिबल रहेंगे। ये सभी वैकेंसी आपकी oil and gas, petrochemical, power, water and waste water sectors के लिए रहने वाली है। अब बात कर लेते हैं आपकी वैकेंसी डिटेल के बारे में। पहली वैकेंसी यहाँ पर आपकी रहने वाली है ग्रेजुएट इंजीनियर ट्रेनी के लिए। अगर आपने बी बी टेक या फिर डिप्लोमा किया है इंस्ट्रूमेंटेशन इंजीनियरिंग में, आप फ्रेशर हैं, आप यहाँ पर एलिजिबल रहेंगे। अगली वैकेंसी यहाँ पर आपकी रहने वाली है जी टी के लिए। अगर आपने बी बी टेक या फिर डिप्लोमा किया है इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग में, आप फ्रेशर हैं, आप यहाँ पर एलिजिबल रहेंगे। नेक्स्ट वैकेंसी यहाँ पर आपकी रहने वाली है जी ई टी Civil के लिए। अगर आपने बी बी टेक या फिर डिप्लोमा किया है Civil इंजीनियरिंग में, आप फ्रेशर हैं, आप यहाँ पर एलिजिबल रहेंगे। नेक्स्ट वैकेंसी यहाँ पर आपकी रहने वाली है जी ई टी मैकेनिकल के लिए। अगर आपने बी बी टेक या फिर डिप्लोमा किया है मैकेनिकल इंजीनियरिंग में, आप यहाँ पर एलिजिबल रहेंगे। नेक्स्ट वैकेंसी यहाँ पर आपकी रहने वाली है इंस्ट्रूमेंटेशन डिज़ाइनर के लिए। अगर आपने बी बी टेक या फिर डिप्लोमा किया है इंस्ट्रूमेंटेशन इंजीनियरिंग में या फिर इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग में, आपके पास दो साल का वर्क एक्सपीरियंस है, आप यहाँ पर एलिजिबल रहेंगे। अगली वैकेंसी यहाँ पर आपकी रहने वाली है इलेक्ट्रिकल डिज़ाइनर के लिए। अगर आपने बी बी टेक या फिर डिप्लोमा किया है इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग में, आपके पास दो साल का वर्क एक्सपीरियंस है, आप यहाँ पर एलिजिबल रहेंगे। नेक्स्ट वैकेंसी यहाँ पर आपकी रहने वाली है स्ट्रक्चरल डिज़ाइनर के लिए। अगर आपने बी बी टेक या फिर डिप्लोमा किया है Civil इंजीनियरिंग में, आपके पास दो साल का वर्क एक्सपीरियंस है, आप यहाँ पर एलिजिबल रहेंगे। नेक्स्ट वैकेंसी यहाँ पर आपकी रहने वाली है पाइपिंग डिज़ाइनर के लिए। अगर आपने बी बी टेक या फिर डिप्लोमा किया है मैकेनिकल इंजीनियरिंग में, आपके पास दो साल का वर्क एक्सपीरियंस है, आप यहाँ पर एलिजिबल रहेंगे। अगली वैकेंसी यहाँ पर आपकी रहने वाली है इलेक्ट्रिकल इंजीनियर के लिए। अगर आपने बी बी टेक या फिर डिप्लोमा किया है इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग में, आपके पास तीन साल का वर्क एक्सपीरियंस है, आप यहाँ पर एलिजिबल रहेंगे। अगली वैकेंसी यहाँ पर आपकी रहने वाली है टीम लीडर के लिए। अगर आपने डिप्लोमा या फिर बी बी टेक किया है मैकेनिकल इंजीनियरिंग में, आपके पास एट ईयर का वर्क एक्सपीरियंस है। नेक्स्ट वैकेंसी यहाँ पर आपकी रहने वाली है प्रोसेस इंजीनियर के लिए। अगर आपने बी बी टेक या फिर डिप्लोमा किया है केमिकल इंजीनियरिंग में, आपके पास तीन साल का वर्क एक्सपीरियंस है, आप यहाँ पर एलिजिबल रहेंगे।
तो जिन भी दोस्तों ने हमारे बी बी टेक या फिर डिप्लोमा किया है इन ब्रांचों में, आप इन पोस्टों के लिए इंटरेस्टेड होते हैं, एलिजिबल होते हैं, आप इनकी नियरेस्ट लोकेशन में आते हैं, तो इसके लिए आपको करना क्या है, आपको अपना अपडेटेड सीवी लेना है, उसके साथ में आपके जितने भी ज़रूरी डॉक्यूमेंट हैं उन सबको आपको लेना है, सेल्फ टेस्ट करना है और आपको पहुंच जाना है इनके ऑफिशियल एड्रेस पर। इंटरव्यू यहाँ पर आपके शुरू हो चुके हैं चार दिसंबर से और ये इंटरव्यू आपके पंद्रह दिसंबर तक चलने वाले हैं, सुबह दस बजे से शाम के छः बजे तक। और इसके साथ ही यहाँ पर आप लोगों को अपना प्री रजिस्ट्रेशन भी कंप्लीट कर लेना है, आपको अपना अपडेटेड सीवी इनकी ऑफिशियल ईमेल पर शेयर कर देना है। अभी के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, शुक्रिया।